मुप्त इनाम पाने के लिए बाते सुने प्याज का उबला हुआ पानी बालों में लगाने से बालों में काला पन आता है रात में सुने से उल्टी गिंती गिनने से 60 सेकंड में नीद आ जाती है अंद में एक मुहाबरे का जवाब जरूर दीजिएगा सही जवाब देने वाले को पेटियम के माद्यम से इनाम हम तुरन देंगे और आपकी मुबाइल नमबर पे भी मैसेज करेंगे नमबर तीन यदि गली की खरास खत न हो रही हो तो चौकलेट खाने से खासी में आराम मिलता है नमबर चार घर में गुलाब का पौधा लगाने से खुजियां आती हैं तथा तनाव दूर रहता है नमबर पांच चेहरे पर दाग धब्बे और जाईयां खत्म करने के लिए नीबू के रस को चेहरे पर लगाएं नमबर छे कहते हैं कद्दू सीता फल का सेवन करने से आपकी उम्र में काफी हद तक इजाफा होता है नमबर साथ जारू को खड़ी होकर न लगाएं बलकि बैट कर ही लगाएं नमबर आठ सहद और नमक को एक साथ मिलाकर दाथ साप करने से आपके दाथ मोती जैसे चमकते हैं और दर्द में आराम मिलता है नमबर नौ अगर घर में किसी को पेट से सम्मंधी बीमारी हो तो घर में मसूर की दाल का ज्यादा सेवन करे नमबर दस पीपल का पत्ता मो पर बांगने से मू के दाने खत्म हो जाते हैं नमबर ग्यारा अद्रक और नीबु का रस रोजाना मिलाकर पीने से मोटापा घटता है और सरीर में दिन भर उर्जवान रहते हैं नमबर बारा दूद और शोंट का सेवन करने से पेट हमेशा साफ रहेगा नमबर तेरा खड़े होकर पानी पीने से जोड कमजोर होते हैं और हमें जोडों के दर्द की समभावना बढ़ जाती है नमबर चौदा एक सेव रोज खाने से हमें कोई भी रोग नहीं होता है और हमें डॉक्टर की पास नहीं जाना पड़ता है आज का प्रश्ण है दोस्तों रंग बिरंगा बदन है इसका कुदरत का वरदान मिला इतनी सुन्दरता पाकर भी दो आक्षर का नाम मिला ये वन में करता सोर इसके चर्चे हर सोर बताओ कौन आपके सही दिये गए जवाब को आगे सेर कर अपने बारी का इंतजार करें और आपके पेटियम के माध्यम से या अन्य माध्यम से हम आपको मुप्त इनाम जरूर भेजेंगे धन्यवाद दोस्तों